सब्सक्राइब कीजिए नीचे दे गए रैड बटन से और बाद में बैल आइकन दबाए हमारी लैटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बिना कोई आवेदन सुर्क जमा कराए आप इस भरती पर बेजिजक आवेदन कर सकते हो तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि इस भरती पर आवेदन करने के लिए क्या आपका eligibility criteria होना चाहिए कितनी आपन number of frequencies है जिनके लिए आप आवेदन कर सकते हो कितनी sales लिए आपको successfully recruit होने के बाद organization के द्वारा provide कराई जाएगी क्या यहाँ पर आपका selection procedure रहने वाला है जिसके तहत आपका chain किया जाएगा क्या dates हैं जिनसे पहले पहले आप आवेदन कर सकते हो और कैसे आवेदन कर सकते हो इन सब चीजों की पूरी जानकारी के लिए बने रही है इस वीडियो में अंत तक हमारे साथ तो चलिए दोस्तों सुरू करते हैं इस भरती की पूरी जानकारी बिहार Rural Livelihoods Promotion Society के अंदर ये भरती निकली है जहां पर पोस्ट का नाम है राज्ये परियोजना परबंदक, जिला परियोजना समनवयक, बलोक परियोजना, कारियनवयक और भी बहुत सारे खालिपद हैं जिनके लिए कैंडिडेट से एप्लिकेशन फोर्म मंगाई जा रहे हैं टोटल वैकेंसीज के अगर बात की जाए तो यहाँ पर 3409 खालिपद हैं जिन पर आप बेजीजक आवेदन कर सकते हो educational qualification की वही पर अगर बात की जाए तो कैंडिडेट का कम से कम graduate degree या फिर post graduate degree पास होना जरूरी है किसी वैल उकळागनाई यूनिवस्टी से या फिर डिपलो में का होना आवशक है किसी वैल उकळागनाई इंसिटूट से age limit यहाँ पर आपकी 37 साल maximum रखी गई है जी हाँ दोस्तों 37 साल से अधिक आयो वाले candidates इस भर्ती पर अयोग के गोशित कर दिये जाएंगे से लिए आपको यहाँ पर रुपे 16,000 से 72,212 के बीच में पर मत के साब से प्रोड करा दी जाएगी application fees आपको जमा नहीं करानी है जी हाँ दोस्तों बिलकुल फिरी आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो किसी परकार का कोई आवेदन सूलक आपको यहाँ पर जमा नहीं कराना है selection यहाँ पर आपका return test और interview के माध्यम से क्या जाएगा सबसे पहले candidates return test में participate करेंगे और जो candidates return test में successfully qualify कर जाएगे केवल उनको ही interview के लिए बुलाया जाएगा और जो candidates interview में भी successfully qualify कर लेंगे वो इस भर्ती परकीरिया के तहत इस organization में recruit हो जाएगे dates के अगर इस भर्ती की बात की जाए तो आवेदन करने की starting date 15 मार्श 2019 है महीं बात अगर आवेदन करने की last date की की जाए तो वो 15 April 2019 है जी हाँ दोस्तो लगबग एक महिने का समय आपको यहाँ पर दिया जा रहा है जिसके अंदर आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो 15 April 2019 के बाद आपके application form इस भर्ती पर accept नहीं के जाएंगे अब हम आपको बता दें की कैसे आप इस भर्ती पर आवेदन कर सकते हो तो सबसे पहले candidates को बिहार Rural Livelihoods, Promotion Society की official website को log on कर लेना है जो की है brlp.in इस website को log on करने के बाद आपको इस भर्ती से related official advertisement को open करना है official advertisement को open करने के बाद आपको पूरी detail उसमें से read करनी है पूरी detail one by one carefully read करने के बाद आप simple इस भर्ती पर online आवेदन कर सकते हो इसके बाद भी दोस्त अगर आपको इस भर्ती के बारे में और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आपको हमारी website का link नीचे description box में पलस first comment box में मिल जाएगा जहाँ पर जाकर आप directly इस भर्ती का official advertisement open करके पूरी detail उसमें से read कर सकते हो जिहां दोस्तों ये इस भर्ती के official advertisement का direct resource link है जैसे ही आप इस link पर click करोगे तो आपके सामने इस भर्ती का official advertisement खुल जाएगा ये इस भर्ती का official advertisement है यहां से आप पूरी detail विस्तार पूरवक read कर सकते हो जैसे कि कौन सी particular post के लिए कितनी vacancies है क्या आपकी educational qualification होनी चाहिए क्या age limit है कितना relection आपको age में दिया जा रहा है इन सब चीजों की पूरी detail आप यहां से official advertisement में से read कर सकते हो पूरी detail यहां से official advertisement में से read करने के बाद आप simple इस भर्ती पर online आवेदन कर सकते हो online आवेदन करने के लिए apply online का link भी आपको हमारी website पर दिया गया है ये इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए apply online का link है जैसे ही आप इस link पर click करोगे तो आपके सामने इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए online portal खुल जाएगा ये इस भर्ती पर आवेदन करने के लिए online portal है इस portal के माध्यम से आप इस भर्ती पर last date से पहले पहले आवेदन कर सकते हो तो दोस्तो आज की वीडियो में बस इतना ही आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी अगर पसंद आई हो तो इसे like और share करना मत भूलना साथी साथ दोस्तो अगर अब भी आपके मन में इस भर्ती से related कोई question या query है तो आप हमें comment के जरिये पूछ सकते हैं और अंत में दोस्तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलना क्यूंकि हम daily basis पे आपके लिए ऐसी ही विग recruitment के अपडेट्स अपने इस चैनल पर upload करते हैं